हेलो गाइस, आज हम BHEL LTD Share के बारे में देखेंगे। तो शेयर का जो प्राइस है वो एटी वन रुपये पॉइंट टेन पैसे है और इस शेयर ने वन डे में अभी तक eight point forty two percent के रिटर्न्स दिए हैं। वहीं पाँच दिन में देखें तो शेयर ने thirteen point ninety eight percent के रिटर्न्स दिए हैं। वन मंथ की बात करें तो वन मंथ में जो शेयर उसने eleven point twenty five percent के रिटर्न्स दिए हैं। सिक्स मंथ की बात करें तो सिक्स मंथ में जो शेयर है उसने sixty one point fifty five percent के रिटर्न्स दिए हैं। ईयर टू डेट की बात करें तो ईयर टू डेट में जो शेयर है three point sixty one percent के रिटर्न्स दिए हैं। वहीं अगर हम मैक्स में ऑल टाइम में देखें तो ऑल टाइम में जो शेयर है उसने three hundred fifty eight point nineteen percent के रिटर्न्स दिए हैं। शेयर के बुक वैल्यू, फेस वैल्यू और बीटा को देखें तो तीनों ही काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है। तो आप चाहे तो इस शेयर को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म में भी इसके रिटर्न्स बढ़िया रहेंगे क्योंकि अभी इस शेयर में कोई भी रिस्क नहीं है और ये शॉर्ट टर्म में भी रिस्की नहीं है। शेयर के डिलीवरी एंड वॉल्यूम की बात करें, जो इसकी आज की वॉल्यूम है वो ग्यारह करोड़ है, यस्टरडे की एक करोड़, वन वीक एवरेज की तीन करोड़ और वन मंथ एवरेज की चार करोड़। और जो इसकी डिलीवरी है यस्टरडे की वो forty four lakh twenty nine point forty fifty five percent और वन वीक एवरेज की sixty nine lakh twenty six point thirty seven percent और वन मंथ एवरेज की one crore thirty point twenty six percent. Share के रेजिस्टेंस और सपोर्ट की बात करें, जो इसका पहला सपोर्ट है वो सेवेंटी फोर रुपये पॉइंट फिफ्टीन पैसे है, दूसरा सपोर्ट सेवेंटी थ्री रुपये पॉइंट फिफ्टी पैसे है, तीसरा सपोर्ट सेवेंटी टू रुपये पॉइंट सिक्सटी पैसे है। जो इसका पहला रेजिस्टेंस है वो सेवेंटी फाइव रुपये पॉइंट सेवेंटी पैसे है, दूसरा रेजिस्टेंस सेवेंटी सिक्स रुपये पॉइंट सिक्सटी पैसे है, तीसरा रेजिस्टेंस सेवेंटी सेवन रुपये पॉइंट ट्वेंटी फाइव पैसे है। शेयर के शेयर होल्डिंग की बात करें, जो प्रमोटर है उसके पास sixty three point seventeen percent की शेयर होल्डिंग है, एफ आई आई के पास four point eighty one percent की, डी I I के पास fourteen point forty five percent की और पब्लिक के पास seventeen point fifty seven percent की। जो प्रमोटर है उसके पास इस शेयर की सबसे ज़्यादा शेयर होल्डिंग है और एफ आई आई के पास सबसे कम और बाकी बचे हुए शेयर होल्डिंग्स डी I I और पब्लिक के पास है।